वेल्कम बैक नोवा यूट्यूब चैनल और आज हम बात करने जा रहे हैं मैब लाइट की एक्चुली केविल लाइट की मेन्यो की केविल लाइट की कैसे आप इंस्ट्रोलेशन अगरा कर सकते हैं मैं एक्स्पेयन करूंगा आपको जैसक मैं अपने वीडियो में कर सकता हूं तो जो मैं लाइट से लिए लाइट यूज कर रहा हूं अपनी कार में और अपनी बाइक में उस कंपनी ने मदले को आटोपांस की लाइट में एज़ रखी है मेरे को जो कि उन्होंने भी जस्ट लाइट की है तो उन्होंने मेरे को भीजा और टेस्ट करने वगरा के लिए तो मैंने अलेडी टेस्ट कर लिया है तो काफी अच्छा रिस्पांस मिला है हाववर अगर स्टॉक लाइट की बात करें जो स्टॉक हेलोजन लगे रहते हैं के बिन के अंदर विन्यू के वह भी ऊपर लंगे बात करेंगे तो काफ अच्छा ऐलिऊनी निएशनलब स्बसक्ति वह आप ऐ कई में बहुत अच्छा ऐलिम्मिनेशन मिलेगा ऐससे अगर वाइड़ाइट प्योर राज़ाते हैं तो ओर रूजन um बढे वाट कितंग झस बि人 देख सकतें यह हैं हम अर्ब समी इंस्टलेशन की तरफ और leds के box कुछ इस तरीके साब को आएगा थोड़ी सी packaging थोड़ी लूज रहती है अंदर जो lights रहेंगे यह lights रहेंगे so that's not a part of it however packaging जो company भीज के pack करके बेशती हो बहुत अची packaging रहती इसलिए आपको अब हम बढ़ते हैं installation के और okay guys so जैसा कि अब देख सकते हैं किविल लाइट्स आप मैप लाइट्स को लें किविल लाइट्स डोम लाइट्स पीछे लगी है इसलिए मैप लाइट्स यह अपक्योप लगी होगी है मैप लाइट्स काफी अच्छा illumination करते हैं अगर है जलो जिए कि बात करें तो काफी अच्छा illumination करें यह यह एक तरीकर देखा जाया तो उनकी जो white light होती है वह काफी अच्छी होती है और जो मंदब जैसे इंडप्ट एरिया जैसे यहां सब हो तो अच्छी से इल्यूमिनेशन करने में वदद करती है लिदी इस कंपेटर स्टॉक है लोजन भी आप रहने दे सकते हैं कोई इस्यू नहीं है बहुत अच्छी इल्यूमिनेशन करता है करना ही में चाहते है लिदी इन बिनित तो यहां आप देख सकते हैं यह रही हमारी केवल नाइट और मैपलाइट इसको मैपलाइट बोलेंगे और इसको अच्छी डोम लाइट बोला जाता है यहां च्छी तरो मैपलाइट and that's the cable that's the screwdriver that's all you need for installing these leds so आपको install करने के लिए सबसे पहले तो आप जादा अच्छा है आप बल्प सॉफ कर लीजे तो that will be better क्योंकि बल्प हेलोजन्स हेलोजन्स काफी हीट हो जाते हैं so simple procedure as you know that is the push button light so आपको push button को मतलब कि remove करने के लिए यह जो यहां से मतलब कि कुछ इस तरीके से यहां पर लगाना होगा just यह आपको यहां पर push करना होगा push करना होगा और yeah that's it that's it आपकी led अर्य हेलोजन आप देख सकते हैं coffee सदा हीट है so आप देख सकते हैं यह आपका हेलोजन similarly धर भी रहेगा और एक चीस और करेषैं का है कि अगर आप जब भी स्कूरुदावर लगा है कि अगर आप जब भी शुदावर लगा है तो make sure to put it here but do because यहां पर आप मैं भी टिफाता हूं अगर आप यहां पर लगाते हैं यहां पर लगाते हैं so that will break this hook actually for supporting it will break and it will cost you money to reinstall it or replace it so make sure to put the screwdriver here so that the these the these are the knobs actually whatever you say these are the knobs that will come out because they are just fixed fixed in here so you'll have to use the screwdriver to take it out so yeah that's the only procedure to actually take out the lights matter wali be kar dieta hoi in par similarly either ki bhi karin ge ap yeh dekhye dhik sakte ha hap remove ho gayi that's it similarly udhar ki bhi ap dhik sakte hain and ap jalata hoi lights toh yeh kuchh is tarikas jalingi abh main bulb lagataho so these are the bulbs i have taken in the mouth so yeh raha hap ke doh toh chote se bulb hain bhoh chote se 100 lumens ki 100 lumens ki power generate 100 lumens ki intensity generate karthay hain quality kaafi achi dikh rahi hai meri ko actually and so quality kaafi achi dikh rahi hain bhoh chite hain aur baat ki jayayi osram ki toh osram ko mani use toh nahi kiya but actually still osram ka point five watts ka hai aur that generates 35 lumens only the osram bulb that cost you 437 rupes इसको लाइसिंस प्लेट पे, नंबर प्लेट ,- अमर केविन लाइट्स की तरीके से आप पारकिंग लाइटça के तरीके से या निया avoir के जो की तरीके से रही है, अधिन आप वरूकष्ट दिय्टी Creative उसका बल्ब जो होता है अब मैं उसका डिजाइन मतलब कि नाम ने बता सकता है क्या बल्ब होता है बड़ इसको आप डिवायर लगा के दोनों साइट आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं और वेन्यू मतलब बूट विल लिट अप एक्चुली सो अब हम बढ़ते हैं इंस्टॉलेशन की और कि गाइस सो अब निकालते हैं बल्ब को बल्ब निकालने का सिंपल और सीधा सफंडा है बल्ब को पीछे से पकड़ी और सिंपली पुश अब पार कर दीजिए बल्ब बाहर आ जाएंगे कुछ इस तरीके से यह बल्ब दिखते ह हैं 10 watts के होते हैं काफी प्यारे दिखते हैं एक्चलिए एट लोक्स एक्चली वेरी कूल यप सिम्लली आप इदर के बल्ब को भी निकाल लेंगे जस्ट पुश इट आउट साइट एंडे वेल कम आउट यप तबल्ब आवम इंस्टॉल करते हैं एलेडी इस को सो यह रही ह आप आप अच्छे पुश करें बैक वर्ड पुश करें जादा अधर वाइज यह प्रॉब्लम आपको क्रिए कर सकती है मतलब कि जब आप पॉट हो तो उससी बाहरा सकते हैं तो यह प्रोग्रम एक्षिली तरिके से इंस्टॉल हो गया है बल्ब आप देख सकते हैं अब दूसरे साइट के बल्ब को भी इंस्टॉल करते हैं यप लेट्स टेक इंस्टॉल हो सकते हैं इस तरीके से आप देख सकते हैं अब हम इसको इल्यूमिनेट करते हैं फर्स्ट लेट्स पुट आप दा फ्लेशलाइट यह आप देख सकते हैं कंप्रिट्ली अंदे रहा हो चुका है अच्छिली सो अब मैं लाइट आउन करने जा रहा हूं अब मैं इसको की मतलब की इसके जो कावर होते हैं मैं इसको लगा कर दिखाता हूं और आपको यह जो होते हैं इसको आपको इस तरीके से पुश करना है और करुब प्सक्राइब कारम कारगहा हैं और सवह करना रहे लिए आयू करेंदे रहे जाय कोई है रहे जाहर कहता है तो है अंति हम कर दो इस तो हिद्ध कर दो इस दो हम आप कर दो गांग हैं तो सुपर जाहा हूं अब मैं आपको इल्लुमिनेट करती है अब बाहर से दिखाता हूँ एक सेकेंट अब देख सकते हैं कुछी सरी के से बाहर से इल्लुमिनेशन है इसका इच्छा इल्लुमिनेशन है स्टॉक के कंपेरिजन में और बैक तक भी थोड़ा बहुत इल्लुमिनेशन जाता है और रूपएंगर के दिखाओं तो अचली तो क्रोम जो है वो जादा शाइन कर रहे हैं but otherwise overall it's complete white light is complete white and it's pretty good actually okay guys so that was the complete video of how to install the cable lights or license plate or everything kind of lights inside the cable of the hyundai venue inside the front headlights or front in map lights of the Hyundai venue whatever you call it whatever you call it so that was the complete video of how to install the lights in the in the map lights of the Hyundai venue और आप इसको completely आप इसको दूसी दूसी गारियों में भी install कर सकते हैं और आप इसको आप ऐसको कार की बाइक की number plates की उस पर भी install कर सकते हैं skooters के भी number पर इंस्टाल कर सकते हैं कार की नमबर पेट पर इंस्टाल कर सकते हैं और आल-इन-अ-ब आप इसको कहीं भी इंस्टाल कर सकते हैं तो यप और मैंने आपको illumination अगर दिखाया काफी अच्छा illumination कर रही है तो it's actually value for money in terms of my point of view and I am showing it to you that these are the lights that was gifted बाइ आटो वांस तो मी एंड एक्चली आर वेरी वेरी गुड तो यप यह था मेरा वीडियो आज का और के सरी के साथ आप इंस्टॉल होगरा कर सकते हैं इसको गाड़ियो में तो अगर आप चाहते हैं कि डॉम लाइट को भी इंस्टॉल करूं तो अपर दो रिमेंबर तो लाइक शेयर सब्सक्राइब तो माई YouTube चैनल और थैंक्स फॉर वचिंग गाइस एंड कीप सपोर्टिंग और श्चाइब का दो गाईस ब्सक्राइब का दो अ मैं आसे वीडियो लाता रहाँ आँगा तो स्टे टून फॉर माइन न्यो वीडिएओ ऐन थैंक्स थैंक्स फॉर वाचिंग थैंक्स फॉर दिनेंगे लूरे में पुट लाइक शेयर सब्सक्राइब तो मैं यूटूब चैनल एंड कमेंट करके मेरे को पता ही कि आपको वीडियो कैसा लागा और जो भी इंप्रूमेंट हो भी बटा जीएगा मैं प्रूफ करता रहूंग अप यई थे जएग दोiste कि वें। अधर में यहाइब नहाँ जीडियो लाईवा जिवद येहाँ झाने अफ़ ऋयू जाहाँ वहाँ ऑन चना प्साइब खर उंदाएद कर दो लुदिर को